सर्वेभ्यो नमो नमः। आज हम B.A part third year के द्वितीय प्रश्न पत्र के चतुर्थ इकाई के अंतर्गत व्याकरण भाग में भूधातु के वर्तमान काल लट लकार का अध्ययन करेंगे। सर्वप्रथम इस लकार में आने वाले प्रमुख सूत्रों का हम अध्ययन करेंगे। वह इस प्रकार है। सर्वप्रथम भूवादयो धातवः, भू आदयो अर्थात भू एवं आदि धातुओं की धातु संज्ञा होती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि भू ये दस गण हैं, तो इस दस गणों में जो धातुएं हैं उनकी संज्ञा क्या होगी? धातु संज्ञा। तो भू आदयो धातवः सूत्र धातु संज्ञा का सूत्र है। अगला सूत्र है वर्तमाने लट, अर्थात वर्तमान काल में धातु से, धातु कौन सी? भू आदि। तो वर्तमान काल में भू आदि धातुओं से लट लकार का प्रयोग होता है। लट लकार में ट की हलंत्यम से इत संज्ञा हो जाती है तथा अ की उपदेश से अज अनुनासिक इत से इत संज्ञा हो जाती है, ल शेष बचता है। अब धातु से तिङंत प्रत्यय लगते हैं। प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, सुबंत और तिगंत। सुबंत प्रत्यय सु ओजस अम ओटसस इस प्रकार से 21 प्रत्यय हैं, जबकि तिङंत प्रत्यय भी दो प्रकार के होते हैं, परस्मैपदी प्रत्यय और आत्मनेपदी प्रत्यय। परस्मैपदी प्रत्यय हैं तिप तस झी, प्रथम पुरुष एक वचन में, मध्यम पुरुष में सिप मस सिप थस थ और उत्तम पुरुष में मिप वस मस। इसी प्रकार आत्मनेपदी में भी नौ प्रत्यय होते हैं, वह इस प्रकार है ता आताम झ थास आथाम ध्वम इट वही और मही। इन प्रत्ययों की भी हलंत्यम इत्यादि सूत्र से इत संज्ञा हो जाती है और जहाँ पर इत संज्ञा का निषेध होता है वहाँ अपवाद सूत्र प्रवृत्त हो जाता है। अगला सूत्र है तिंग शित सार्वधातुकम। तिंग प्रत्यय मैंने बताया आपको, ती से लेकर के महिंग तक के जित जो अट्ठारह प्रत्यय हैं उनको तिंग प्रत्यय कहा जाता है। एवं शित प्रत्यय, शित प्रत्यय उन्हें कहते हैं जिस प्रत्यय में श की इत संज्ञा होती है। शंकर वाला श की जिसमें इत संज्ञा होती है वह शित प्रत्यय होते हैं। तो तिंग और शित की सार्वधातुक संज्ञा होती है।
अगला सूत्र है कर्तरी शप। सार्वधातुक प्रत्यय होने पर, सार्वधातुक प्रत्यय परे होने पर धातु व प्रत्यय के बीच में, धातु व प्रत्यय के बीच में शप का आगम हो जाता है। यहाँ यह ध्यान देने योग्य बात है कि सार्वधातुक प्रत्यय बाद में हो तो धातु व प्रत्यय के बीच में शप का आगम हो जाता है। शप में श व प की इत संज्ञा व लोप हो जाता है। प की इत संज्ञा हलंत्यम से होगी और श की इत संज्ञा लशक व तरिते सूत्र से होगी, तो अशेष रहता है। अगला सूत्र है सार्वधातुक कार्ध धातु कयु। सार्वधातुक तथा आर्ध धातुक प्रत्यय परे रहने पर, बाद में रहने पर धातु के प्रत्यय के स्वर को गुण हो जाता है। अब यहाँ गुण किस किस को होगा? अगर धातु के प्रथम स्वर को, ठीक है, धातु का जो प्रथम स्वर होगा उसको गुण हो जाएगा। अब गुण किसको होगा? ह्रस्व या दीर्घ ई को ए हो जाएगा, ह्रस्व या दीर्घ उ को ओ हो जाएगा, ह्रस्व या दीर्घ री को अर हो जाएगा। तो ई को ए, उ को ओ तथा री को अर गुण हो जाएगा। अगला सूत्र है झो अंत। झी प्रत्यय को अंति आदेश हो जाता है। प्रथमा बहुवचन में झी लगता है, उसको अंत आदेश हो जाता है। अतो दीर्घो यही, यही प्रत्याहार परे रहने पर, यही प्रत्याहार परे रहने पर अ को आ हो जाता है। जहां भी यही प्रत्याहार बाद में होगा तो उससे पहले अ आएगा तो अ को आ हो जाएगा। अतो गुणे, यदि अ के बाद, यदि अ के बाद अ आवे तो दोनों के स्थान पर पररूप एकादेश हो जाएगा। पररूप का मतलब जो बाद वाला रूप है, तो दोनों अ के स्थान पर एक ही अ आदेश हो जाएगा। तो अतो गुणे सूत्र कहता है यदि अ के बाद अ आवे तो दोनों के स्थान पर पररूप अ आदेश हो जाता है। अगला सूत्र है एच ओ आई वायावह। एच प्रत्याहार में क्रमशः ए, ओ, आई और औ ये चार वर्ण आते हैं, तो इनको क्रमशः अय, औ, आय और आव आदेश हो जाता है। अर्थात ए को अय, ओ को औ, आई को आय और औ को आव आदेश हो जाता है। अब हम भूधातु वर्तमान काल का रूप सिद्धि करेंगे। सर्वप्रथम भवती, तो सर्वप्रथम यहाँ पर भू धातु से भूवादयो धातु से भू की धातु संज्ञा वर्तमान लट से लट प्रत्यय, लट में से ट की हलंत्यम से इत संज्ञा व लोप, फिर तिप तफ झी सिप थस मिस से लट के स्थान पर प्रथमा विभक्ति प्रथम पुरुष एक वचन में तिप प्रत्यय का आगम। स्थिति बनी भूधन तिप। अब प की हलंत्यम से इत संज्ञा व लोप होकर स्थिति बनी भूधन ती। अब तिंग शित सार्वधातुकम सूत्र से ती प्रत्यय की सार्वधातुक संज्ञा हुई। कर्तरी शब्द से इसमें शब का आगम हुआ। यह शब का आगम धातु और प्रत्यय के बीच में होगा। शब में से श की लशकवत अद्वितीय से और प की हलंतम से इत संज्ञा व लोप होकर आशीष रहा। स्थिति बनी भूधन अधन ती। भूधन अधन ती। अब सार्वधातु कार धातु का से धातु को गुण, मैंने बताया कि गुण में उ को क्या हो जाएगा ओ, तो स्थिति बनी भो धन अ धन ती। अब एच ओ आई वाई सूत्र से ओ को भी अव आदेश करने पर स्थिति बनती है भ धन औ धन ती। अब इसको सब वर्णों को आपस में मिलाने पे बनेगा भवती। इस प्रकार भूधातु के लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में रूप बनता है भवती। अब द्विवचन में भवतः बनता है, जिसकी रूप सिद्धि इस प्रकार है। सर्वप्रथम भूवादयो धातु से भू की धातु संज्ञा, वर्तमानी लट से लट का आगम हुआ, तब स्थिति बनी भूधन लट। अब तिप तफ झी सिप थस थस से वर्तमान काल द्विवचन की विवक्षा में तस प्रत्यय का आगम हुआ, स्थिति बनी भूधन तस। तिंग शित सार्वधातुकम से धा सूत्र के तस के प्रत्यय को सार्वधातुक संज्ञा हुई। कर्तरी शब्द से सूत्र के व धातु के बीच में शब का आगम हुआ, श व प की इत संज्ञा व लोप होकर स्थिति बनी भूधन अधन तस। अब सार्वधातु कार धातु कयो सूत्र से धातु को गुण, उ को ओ, भोधन अधन तस। एच ओ आई वाई सूत्र से ओ को अव आदेश और स का ऋत्व विसर्ग करने पर बनता है रूप भवतः। इसी प्रकार प्रथम पुरुष बहुवचन में रूप बनता है भवंती।
वही भू की भूवादय धातु से धातु संज्ञा, वर्तमान लट से लट प्रत्यय का आगम, तिप तफ झी इड वही मयिंग से लट के स्थान पे बहुवचन पे झी प्रत्यय का आगम, झी प्रत्यय के स्थान के बाद में तिंग शित फरधातु कम से सार्धातुक संज्ञा, कर्तरी शब से शब का आगम, श व प की इत संज्ञा व लोप, स्थिति बनी भूधन अधन झी। सार्धातुक कार धातु का से धातु को गुण, तब बना भोधन अधन झी। एच ओ आई वाया सूत्र से ओ को अवादेश, तब बना भवधन झी। अब झो अंत सूत्र से झी के स्थान पर अंत्य आदेश हुआ, स्थिति बनी भवन भवधन अंति। इसके बाद अतो गुण सूत्र कहता है कि अ के बाद अ आवे तो दोनों के स्थान पर पररूप एकादेश हो जाता है। तो यहाँ पे भव के बाद में अंति का अ आ रहा है, दोनों अ के स्थान पर एक अ होकर स्थिति बनेगी भवंती। इसी प्रकार मध्यम पुरुष एक वचन में भूधातु से शिप प्रत्यय, भुवादयो से धातु संज्ञा, वर्तमान लट से लट प्रत्यय और टिप तफ जी शिप, मध्यम पुरुष एक वचन में शिप का आगम, प की संज्ञा व लोप सी शेष, कर्तरी शब से शब का आगम, सार धातु कार धातु के धातु को गुण, भू को ओ और बनेगा भवसी। मध्यम पुरुष द्विवचन में भवतः वही सबसे पहले भुवादयो से धातु संज्ञा, वर्तमान लट से लट का आगम, तिप तफ जी सिप थस से थस प्रत्यय का आगम, स्थिति बनी भूधन थस, तिंग सित फल धातु कतम कम से धातु को सार धातु संज्ञा, कर्तरी शब से शब का आगम, सार धातु कार धातु को ऐसे धातु को गुण, एच ओ आया उसे अवादेश, स्थिति बनेगी भवथस और अंत में सकार विसर्ग करने पर बनेगा भवतः। मध्यम पुरुष बहुवचन में भवतः वही भुवादय से धातु संज्ञा, वर्तमान लट से लट का आगम, तिप्तस झी सिप्थस थ से मध्यम पुरुष बहुवचन में लट के स्थान पर थ का आगम, तदंतर तिंग शित फरधातु कम से साधातुक संज्ञा, कर्तरी शब से शब का आगम, शब का अशेष, तदंतर सार्वधातुक कार धातु का से धातु को गुण, एच ओ आई से ओ को अवादेश और सबको मिलाने पर स्थिति बनेगी भवतः। उत्तम पुरुष एक वचन में रूप बनता है भवामी। यहाँ पर सर्वप्रथम भुवादयो से भू की धातु संज्ञा, वर्तमान लट से लट प्रत्यय, तिप तफ झी इड वही महिंग से सर्वप्रथम मिप प्रत्यय का आगम, तिंगशित फलधातु कम से सार्वधातुक संज्ञा, कर्तरी शब से शब का आगम, अशेष सार्वधातुक कार धातु का धातु को गुण, एच ओ आई वाई से अवादेश, स्थिति बनेगी भवधन मिप। अब अतो दीर्घो यही सूत्र से भव के अ को आ आदेश, क्योंकि यहाँ पर यही प्रत्याहार है मिप। मिप कौन सा प्रत्याहार है? यही प्रत्याहार में आता है। तो यहाँ भव के अ को आ होकर स्थिति बनेगी भवामी। आगे भवावह उत्तम पुरुष बहुवचन में सर्वप्रथम यहाँ पर वही भूवादयो धातु से धातु संज्ञा, वर्तमान लट से लट का आगम, तिप्तस झी सिप्थस्थ मिप वस मस, तो यहाँ मध्यम पुरुष द्विवचन में, उत्तम पुरुष द्विवचन में वस प्रत्यय का आगम, सार्वधातुक संज्ञा, कर्तरी शब्द से शब का आगम, शब का लोप होकर के अशेष, सार्वधातुक कार धातु के सूत्र से भू को ओ, एच ओ आई वाई से अवादेश, भवधन वस, अतो दीर्घो यही से सूत्र के अ को आ हुआ भवधन वस। ऐसी स्थिति बनने पर सकार ऋतु विसर्ग करने पर वर्णों को मिलाने पर भवाव रूप बनता है। आगे है भवामह उत्तम पुरुष बहुवचन में। सर्वप्रथम यहाँ भी भुवादयो से धातु संज्ञा, वर्तमान लट से लट प्रत्यय, तिप तफ झी सिप थस्थ मिप वस मस से उत्तम पुरुष बहुवचन की विवक्षा में मस प्रत्यय, तिंगशित सार्वधातुकम से मस की सार्वधातुक संज्ञा, कर्तरी शब्द से शब का आगम, शब्द में से श व प की इत संज्ञा व लोप, अशेष सार्वधातुक कार धातु का भू को गुण ओ, एच ओ आया उसे ओ को अवादेश, अतो दीर्घो यही से भव के अ को आ होने पर भवामस, तब सकारुत्व विसर्ग करने पर रूप बनेगा भवामह। इस प्रकार भू धातु में इन सूत्रों का प्रयोग होकर वर्तमान काल में यह रूप बनते हैं। प्रथम पुरुष में भवति, द्विवचन में भवत, बहुवचन में भवंती। मध्यम पुरुष में भवसी, द्विवचन में भवत और बहुवचन में भवता। उत्तम पुरुष में भवामी, भवाव, भवामः। आज के लिए इतना ही। अग्रिम कक्षा में हम भू धातु का अग्रिम रूप, लकार का रूप पढ़ेंगे। धन्यवाद।